नमस्कार, मैं भारती कपासी और आप देख रहे हैं आईपीएल 27। IPL 2023 में मुंबई इंडियंस और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच मैच काफी रोमांचक रहा। आखिरी ओवर में मैच मुंबई टीम ने 14 रनों से जीता। सचिन तेंदुलकर के बेटे अर्जुन ने मैच में पहला और आखिरी ओवर किया। अर्जुन ने आईपीएल का पहला विकेट भी हासिल किया। जी हां, आपको बता दें, indianpremierleague 2023 का 25वां मैच बेहद रोमांचक रहा, जो मुंबई और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच खेला गया। मैच इतना रोमांचक रहा कि आखिर तक यह कभी मुंबई तो कभी हैदराबाद के पाले में जाता दिखाई दिया, मगर आखिर में मुंबई टीम ने बाजी मारी और जीत की हैट्रिक लगाई। इस जीत में सचिन तेंदुलकर के बेटे अर्जुन का भी खास योगदान रहा है। उन्होंने पहला और आखिरी ओवर किया। अर्जुन ने अपने दूसरे ही मैच में आईपीएल का अपना पहला विकेट हासिल किया। आइए जानते हैं मुंबई ने कैसे छीना हैदराबाद से मैच। मैच में टॉस हारकर पहले बैटिंग करते हुए मुंबई टीम ने 17 ओवर में 4 विकेट गंवाकर एक सौ बावन रन बना दिए थे। 18वां ओवर तेज गेंदबाज टी नटराजन ने किया। स्ट्राइक पर कैमरन ग्रीन थे। ग्रीन ने इस ओवर में 3 चौके और एक छक्का लगाकर कुल 20 रन बनाए। इसी कारण टीम एक सौ बानवे के स्कोर तक पहुंच सकी। यदि यह 20 रन नहीं आते तो शायद मैच और भी रोमांचक हो सकता था, क्योंकि मुंबई सिर्फ 14 रनों से ही जीती है। ऐसे में 20 रन भी काफी अहम और टर्निंग पॉइंट माने जा सकते हैं। इस मैच में ग्रीन की तूफानी 50 को मैच विनिंग कहे तो गलत नहीं होगा। मुंबई टीम के ताबड़तोड़ बल्लेबाज कैमरन ग्रीन ने 33 गेंदों पर 50 जड़ दी। उन्होंने 40 गेंदों पर 64 रन बनाए। ग्रीन ने अपनी पारी में 2 छक्के और 6 चौके जमाए। बता दें, मैच में एक सौ तिरानवे रनों के टारगेट का पीछा करते हुए सनराइजर्स की टीम 178 रन ही बना सकी और मैच गंवा दिया। मगर एक समय जब मयंक अग्रवाल और हेनरिक क्लासेन बैटिंग कर रहे थे, तब लग रहा था कि हैदराबाद टीम यह मैच आसानी से जीत लेगी। तब सनराइजर्स को 37 गेंदों पर 66 रनों की जरूरत थी। उस वक्त मयंक 46 और क्लासेन 15 गेंदों पर 36 रन बनाकर खेल रहे थे। ऐसे में हैदराबाद के फैंस को जीत की उम्मीद जग गई थी। जब मयंक और क्लासेन खेल रहे थे तब बता दें मुंबई टीम ने उम्मीद नहीं हारी। स्पिनर पीयूष चावला ने पारी के 14वें ओवर की शुरुआत 5 गेंदों पर 21 रन लुटा दिए थे, मगर ओवर की आखिरी बॉल पर उन्होंने बता दें क्लासेन को आउट कर टीम की वापसी कराई। 127 रनों पर हैदराबाद की आधी टीम सिमट गई थी। इसके बाद 15वां ओवर रिले मेरेडिथ लेकर आए। उन्होंने ओवर की 5वीं गेंद पर मयंक को शिकार बनाया। इस तरह हैदराबाद ने 132 रनों पर 6 विकेट गंवा दिए। बस इस 6 गेंदों पर 2 विकेट ने बाजी मुंबई के पक्ष में कर दी। मुंबई टीम ने मेरेडिथ को बतौर इंपैक्ट प्लेयर मैदान में उतारा था। उन्होंने 4 ओवर में 33 रन देकर 2 विकेट झटके। मेरेडिथ ने मयंक के अलावा मार्को जॉनसेन को भी शिकार बनाया।
इस तरह impact player Meredith Mumbai team के लिए मैच विनर साबित हुए। मैच में मुंबई के लिए अर्जुन तेंदुलकर ने ही पहला और आखिरी ओवर किया था। उन्होंने मैच में 2.5 ओवर गेंदबाजी की और 18 रन देकर एक विकेट लिया। हैदराबाद को आखिरी ओवर में 20 रनों की जरूरत थी। तब कप्तान रोहित ने अर्जुन को गेंद थमाई। अर्जुन ने पांच गेंदों में सिर्फ पांच रन दिए और एक विकेट भी लिया। अब के लिए इतना ही। ऐसे ही तमाम अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए आईपीएल 27।
आप देख रहे हैं N27news, पकड़ हर खबर पर।